नमस्कार, मैं डॉक्टर Vipin Bansal, vastu consultant. आप अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। आज मैं अपने YouTube के कमेंट बॉक्स में आए हुए एक मैसेज का जवाब देना चाहूँगा। सहानी जी, इन्होंने मैसेज लिखा है, south and west opening plot always create problem. In fact immediate after the construction effect starts appearing, instant effects over the period of the time effects will goes down, but the beginning job loss, finance loss, children drops from school, accidents, etc. Why I am telling it happened to me? You can't change the impact at first. It will happens over the period of the time things get improved. बिल्कुल इन्होंने बहुत अच्छी बात कही है। मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप ऐसा कोई प्लॉट लेने जा रहे हैं जिसमें साउथ में रोड लगती है और वेस्ट में रोड लगती है, मेन रोड आपकी साउथ की बनती है जहां से आपने अपनी एंट्रेंस बनानी है, तो ऐसे प्लॉट को आपने अवॉइड करना चाहिए, ऐसे प्लॉट नहीं लेने चाहिए। वेस्ट में भी गली लगती है, साउथ में भी गली लगती है। आप साउथ का फ्रंट बनाते हैं या वेस्ट का फ्रंट बनाते हैं तो आपको ऐसे प्लॉट को अवॉइड करना चाहिए। यदि आप वास्तुशास्त्र के बारे में जानकारी रखते हैं और आपको मालूम है कि इसके इफेक्ट कैसे आते हैं, तो आपको ऐसे प्लॉट का चुनाव नहीं करना चाहिए। अब इसी के साथ मैं कुछ बातें और आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। फिर भी मैं आपको कहना चाहूँगा, आप ऐसे प्लॉट को ना खरीदें, क्योंकि आप अपने जीवन की जमा पूंजी को अपना घर बनाने के लिए लगा रहे हैं और कई बार होता क्या है, गलत जगह में आप फंस जाते हैं तो आपका जीवन दूभर हो जाता है। आपके जीवन में इतनी टेंशन आ जाती है, वो परिवार से लेकर भी, अपने व्यापार से या अपनी जॉब से लेकर आदमी परेशान हो जाता है और उसको ऐसा लगता है कि जब से मैंने घर बनाया है, जब से मैं इस घर में शिफ्ट हुआ हूँ, मेरी ज़िंदगी ही सारी ख़राब हो गई है। ऐसा लगता है जैसे मैं नरक में जी रहा हूँ। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा, यदि आप ऐसे प्लॉट को अवॉइड कर सकते हैं तो वेल एंड गुड। यदि आप अवॉइड नहीं कर सकते तो गलतियाँ कहाँ किस प्रकार की होती है, मैं सिर्फ वो बताना चाहूँगा। सबसे पहले तो साउथ फेसिंग और वेस्ट फेसिंग यानी कॉर्नर का प्लॉट है, उसमें main gate south west zone में आ जाता है।
तो वास्तु दोष बन जाता है, या वेस्ट की दीवार पर साउथ वेस्ट जोन में आ जाता है तो भी वास्तु दोष बन जाता है। पूरी बिल्डिंग आपकी नॉर्थ की ओर बन जाती है और साउथ का भाग आपका ओपन हो जाता है तो वास्तु दोष बन जाता है। आगे का भाग नीचा हो जाता है तो भी वास्तु दोष बन जाता है। यहाँ पर आप अपना लॉन बना देते हैं, गार्डन बना देते हैं तो भी वास्तु दोष बन जाता है। ऐसे ही आप पूरी बिल्डिंग यहाँ पर बना देते हैं और वेस्ट के भाग को ओपन कर लेते हैं, इसको ओपन रखते हैं तो भी वास्तु दोष बन जाता है। नीचा कर देते हैं तो भी वास्तु दोष बन जाता है। लॉन बना देते हैं तो भी वास्तु दोष बन जाता है। यहाँ पर पूरे फर्श की ढलान वेस्ट की ओर कर देते हैं तो भी वास्तु दोष बन जाता है। साउथ वेस्ट की ओर फर्श की ढलान कर देते हैं तो भी वास्तु दोष बन जाता है। अब ये गलतियां आमतौर पर घर के अंदर हो ही जाती है। जब घर को डिज़ाइन किया जाता है तो घर को इस तरीके से डिज़ाइन किया जाता है कि फ्रंट में ओपन एरिया भी ज़्यादा हो जाए, वहाँ पर हम लॉन भी बनाएं और वहाँ पर हम पानी का अंडरग्राउंड टैंक भी बनाएं। अब फ्रंट का भाग है, साउथ ईस्ट में पानी का अंडरग्राउंड टैंक बनाते हैं तो प्रॉब्लम हो जाती है, साउथ वेस्ट में पानी का अंडरग्राउंड टैंक बनाते हैं तो प्रॉब्लम, और साउथ सेंटर में पानी का अंडरग्राउंड टैंक या सबमर्सिबल, यानी इन तीनों जगह में से किसी भी एक जगह में पानी का अंडरग्राउंड टैंक या सबमर्सिबल लगा देते हैं, किसी भी प्रकार की गहराई कर देते हैं तो भी वास्तु दोष बन जाता है। ऐसे ही हमारा नॉर्थ वेस्ट में, वेस्ट में और साउथ वेस्ट में, इन तीनों में से किसी भी दिशा में गहराई हो जाती है तो भी वास्तु दोष बन जाता है। आपको मेरी बात समझ आ गई होगी कि ऐसे में वास्तु दोष क्यों बनता है। ज़्यादातर जब घर देखते हैं जिस घर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होती है तो उस घर को अच्छे तरीके से नोट कीजिएगा कि आपने फ्रंट के भाग में कितना ओपन एरिया छोड़ा हुआ है, आपने लॉन बनाया हुआ है, पानी का अंडरग्राउंड टैंक बनाया हुआ है, वहाँ का फ्लोर लेवल नीचा है, तो आपको तकलीफ 100% आएंगी ही आएंगी। अब जो व्यक्ति कॉर्नर का प्लॉट खरीद चुका है और उसने अपना घर इसी प्लॉट के अंदर बनाना है तो उसके लिए तो उसकी अपनी मजबूरी हो गई। अब उस व्यक्ति की अपनी मजबूरी है तो इस मजबूरी को देखते हुए एज पर vastu हम इस चीज़ को कैसे सही कर सकते हैं।
उसके बारे में विचार करना चाहिए। मैंने आपको नेगेटिव पॉइंट्स बता दिए कि किन किन कारणों से ऐसी जगह और ज़्यादा गलत हो जाती है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि साउथ वेस्ट का यदि कोई प्लॉट है और किसी व्यक्ति की अपनी मजबूरी है तो अपने प्लॉट को एज पर vastu सही ज़रूर बनाएं। जिन सज्जन ने ये मैसेज लिखा था उनके लाइफ में ये चीज़ें घटित हो रही है। उन्होंने मेरे साथ कोई अपना मैप शेयर नहीं किया है। मैं आपको कहना चाहूँगा साहनी जी, आप मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो आप अपने घर के मैप को मेरे साथ शेयर ज़रूर करें। मैं कोशिश करूँगा कि जो समस्याएं आपके यहाँ चल रही है उन समस्याओं से आपको राहत कैसे मिले। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको लगता है सही है तो आप अपने यहाँ पर छोटे छोटे बदलाव करके अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, आपको लगता है कि वीडियो में दी गई जानकारी सही है तो आप अपने यहाँ पर छोटे छोटे बदलाव करके अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। आप हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप अपनी साइट का मैप भेजकर हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं। और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। आप अपने यहाँ साइट विजिट के लिए हमें इनवाइट करना चाहते हैं तो साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। आप अपने घर को रेनोवेट करने जा रहे हैं या नया घर बनाने जा रहे हैं तो आप हमारी पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक आपकी बिल्डिंग को वास्तु दोष मुक्त बनाने में सहायक जरूर होगी। ये सभी सेवाएं हमारी चार्जेबल रहेंगी, पेड रहेंगी। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर लगभग 450 प्लस वीडियो अपलोड की हुई है। आप मेरी वो सभी वीडियो देखकर भी अपनी समस्याओं का समाधान खुद कर सकते हैं। ये मैंने अलग अलग विषयों पर बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई है। ये सभी वीडियो आप देखकर अपनी समस्याओं का समाधान खुद कर सकते हैं। आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरी वीडियो को अपने सर्कल में शेयर जरूर कीजिए। हो सकता है मेरी यह वीडियो आपके सर्कल में किसी व्यक्ति के काम जरूर आएगी। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।